स्वागत है आपका हमारे चैनल MBDH Wellness में। आशा करते हैं आप सब स्वस्थ होंगे। आज हम बात करेंगे नौ घरेलू उपचार की, जिनसे आप THYROID को जड़ से मिटा सकते हैं। THYROID के मरीजों की संख्या में तेज़ी से इजाफा हो रहा है। खासकर महिलाओं में THYROID हार्मोन का स्राव जब असंतुलित हो जाता है तो इस कारण शरीर में कई प्रकार की परेशानियाँ होने लगती है। आजकल ज़्यादातर लोग THYROID की समस्या से पीड़ित है। यह समस्या पुरुषों की तुलना में महिलाओं में अधिक देखने को मिलती है, जिससे शरीर का वजन या तो बढ़ता है या कम हो जाता है। THYROID को साइलेंट किलर भी कहा जाता है। ऐसे में रोगी को हमेशा कोशिश करनी चाहिए कि वो अपनी डाइट में पौष्टिक आहार शामिल करे। THYROID की समस्या से निजात पाने के लिए प्राचीन आयुर्वेदिक उपाय है, जिनके ज़रिए हम अपने घर में ही मौजूद चीज़ों से रोकथाम का उपाय कर सकते हैं। THYROID एक आम बीमारी है जो किसी को भी हो सकती है। THYROID आपके गले में बिल्कुल सामने की ओर स्थित एक छोटी ग्रंथि में है। हार्मोन जारी करता है जो आपके शरीर को ऊर्जा विनियमित करने और उपयोग करने में मदद करता है। THYROID को दो प्रकारों में विभाजित किया जाता है।
हाइपोथायरॉयडिज्म और हाइपरथायरॉयडिज्म जब आपका शरीर पर्याप्त THYROID हार्मोन का उत्पादन करने में असमर्थ होता है तो यह हाइपोथायरॉयडिज्म होता है। वहीं जब आपका शरीर THYROID हार्मोन की अधिक मात्रा का उत्पादन करता है तो इसे हाइपरथायरॉयडिज्म के रूप में जाना जाता है। हाइपोथायरॉयडिज्म अधिक आम है और हाइपोथायरॉयडिज्म के विभिन्न लक्षण हैं। कब्ज, थकान, उच्च रक्तचाप, वजन बढ़ना, मांसपेशियों में दर्द, आंखों का पकड़ना और बालों का समय से पहले सफ़ेद होना हाइपोथायरॉयडिज्म के लक्षण हैं। जबकि ऐसी दवाएं हैं जिन्हें रोज़ाना लेने की आवश्यकता होती है, लेकिन कुछ घरेलू उपचार है जो आपकी THYROID ग्रंथि के कामकाज को बाहर करने में मदद कर सकते हैं।
पहला अदरक पोटेशियम और मैग्नीशियम का एक समृद्ध स्रोत है। अदरक में शक्तिशाली विरोधी भड़काऊ गुण होते हैं जो हाइपोथायराइडिज्म और इसके लक्षणों से छुटकारा पाने में मदद कर सकते हैं। कुछ बारीक कटा हुआ अदरक लें और उसे उबलते पानी के एक कप में जोड़ें।
इसे पाँच मिनट तक उबलने दें और थोड़ी देर के लिए ठंडा होने दें। स्वाद के लिए कुछ शहद जोड़ें और इसे तुरंत पी लें। इस चाय को दिन में कम से कम दो बार पिए। हाइपोथायराइडिज्म के कारणों में से एक बी ट्वेल्व जैसे विटामिन की कमी भी है, इसलिए अपने आहार में विटामिन युक्त भोजन या विटामिन की खुराक को शामिल करना सुनिश्चित करें, क्योंकि यह हाइपोथायराइडिज्म के साथ मदद कर सकता है। विटामिन बी ट्वेल्व THYROID ग्रंथि के कामकाज में मदद करता है, जबकि विटामिन सी ऑक्सीडेटिव तनाव से लड़ता है। इसलिए अपने विटामिन का सेवन बढ़ाने के लिए हरी पत्तेदार सब्जियाँ, मछली, मांस और अंडे का खूब सेवन करें। दो, दही और दूध का सेवन। THYROID की समस्या से ग्रसित लोगों को दही और दूध का इस्तेमाल अधिक से अधिक करना चाहिए। दूध और दही में मौजूद कैल्शियम, मिनरल्स और विटामिन THYROID से ग्रसित पुरुषों को स्वस्थ बनाए रखने का काम करते हैं। तीसरा, मुलेठी का सेवन। THYROID के मरीजों को थकान बड़ी जल्दी लगने लगती है और वे जल्दी ही थक जाते हैं। ऐसे में मुलेठी का सेवन करना बेहद फायदेमंद होता है। मुलेठी में मौजूद तत्व THYROID ग्रंथि को संतुलित बनाते हैं, थकान को ऊर्जा में बदल देते हैं। मुलेठी THYROID में कैंसर को बढ़ाने से भी रोकता है। चौथा, गेहूँ ज्वार का इस्तेमाल। THYROID ग्रंथि को बढ़ाने से रोकने में गेहूँ और ज्वार का इस्तेमाल भी मददगार हो सकता है। गेहूँ और ज्वार आयुर्वेद में THYROID की समस्या को दूर करने का बेहतर और सरल प्राकृतिक उपाय है। इसके अलावा यह साइनस, उच्च रक्तचाप और खून की कमी जैसी समस्याओं को रोकने में भी प्रभावी रूप से काम करता है। पांचवा, साबुत अनाज। जो गेहूँ और साबुत अनाज से बने पदार्थों का सेवन करने से THYROID की समस्या नहीं होती है, क्योंकि साबुत अनाज में फाइबर, प्रोटीन और विटामिन आदि भरपूर मात्रा में होती है, जो THYROID को बढ़ने से रोकता है। छठा, flax seeds. Flax seeds omega three fatty acid से भरे होते हैं, जो THYROID हार्मोन के उत्पादन को प्रेरित करने में मदद करते हैं। वे मैग्नीशियम और विटामिन बी ट्वेल्व का एक समृद्ध स्रोत है, जो शरीर के कार्यों को बहाल करने में मदद करते हैं और हाइपोथायराइडिज्म के लक्षणों से लड़ते हैं। उन्हें एक गिलास दूध में जोड़ने के लिए एक चम्मच पाउडर के बीज लें और इसे अच्छे से मिलाएँ। इसका रोज़ाना सेवन करें, दिन में कम से कम दो बार। सातवां, नारियल के तेल का करें सेवन। नारियल का तेल न केवल बालों के लिए अच्छा होता है, बल्कि इसका सेवन करने से THYROID में भी राहत मिलती है। नारियल तेल में फैटी एसिड होता है, जो THYROID ग्रंथि को सही कामकाज करने में मदद करता है। आठवां, अश्वगंधा भी असरदार। आयुर्वेदिक चिकित्सा पद्धति में अश्वगंधा की मांग इसके अधिक गुणकारी होने के कारण बढ़ती जा रही है। अश्वगंधा आयुर्वेदिक चिकित्सा पद्धति में प्रयोग किया जाने वाला एक महत्वपूर्ण पौधा है। THYROID के इलाज में अश्वगंधा बहुत गुणकारी है। यह एक शक्तिवर्धक आयुर्वेदिक औषधि है। इसका सेवन करने से THYROID को कंट्रोल किया जा सकता है। 200 से 1200 मिलीग्राम अश्वगंधा चूर्ण एक कप चाय के साथ मिला कर ले। आप चाहे तो अश्वगंधा की पत्तियों को पीसकर भी उपयोग में ला सकते हैं। इसके अलावा इसके स्वाद को बढ़ाने के लिए आप तुलसी का भी प्रयोग कर सकते हैं। हाइपोथायराइडिज्म के लिए आयुर्वेदिक इलाज में गूगल और अश्वगंधा के साथ भी इलाज किया जाता है। THYROID का मरीज नियमित रूप से अश्वगंधा का सेवन करे तो शरीर में ऊर्जा बनी रहती है और काम करने की क्षमता में भी वृद्धि होती है। साथ ही यह शरीर के अंदर का हार्मोन बैलेंस भी संतुलित कर देता है। यह टेस्टोस्टेरोन और एंड्रोजन हार्मोन्स की भी हार्मोन्स को भी बढ़ाता है। इस तरह से अश्वगंधा के उपयोग से THYROID को कंट्रोल किया जा सकता है। लेकिन अश्वगंधा के उपयोग से पहले अपने डॉक्टर से सलाह अवश्य लें। नौवां, योगा। हम सभी योग के कई स्वास्थ्य लाभों का जानते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि योग THYROID ग्रंथि में रक्त के प्रवाह में सुधार कर सकता है? हाइपोथायराइडिज्म वाले लोगों को अपने जीवन में योग को शामिल करने की सलाह दी जाती है। योग कई स्वास्थ्य समस्याओं को दूर करने में कारगर माना जाता है। आशा करते हैं यह वीडियो आपके लिए लाभदायक है और आप इसे आपके परिवार और तक पहुंचाएंगे। अगर आप ऐसे किसी और प्राकृतिक रेमेडीज़ को जानते हैं तो हमें कमेंट सेक्शन में बताएँ। अगर अच्छा लगा तो हमारे इस वीडियो को लाइक करें, इसे शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद, नमस्कार।